हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। और आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ 2023 के करंट अफेयर का जो सीरीज़ चल रही है 2400 क्वेश्चन की, उसका पार्ट नंबर थर्ड। देखिए, इन सीरीज़ के थ्रू मैं बेसिकली पूरा 2023 का करंट अफेयर आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। टोटल 2400 क्वेश्चन डिस्कस होंगे और उसी सीरीज़ में पार्ट थर्ड आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और सभी पार्ट जो है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन सभी पार्ट के बाद में आपका जो पूरा 2023 है उसका करंट अफेयर ये अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा। तो अब शुरू करते हैं हमारे वीडियो को हमारे पहले प्रश्न के साथ, जो कि है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया है। तो बात करें प्रधानमंत्री के एडवाइज़र के रूप में, ये फिर से नियुक्त हुए हैं अमित खरे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा कि इन्हें वापस से अपॉइंट किया गया है प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में। देखिए, झारखंड कैडर के ये एक अधिकारी हैं 1985 बैच के, और अक्टूबर 2021 में इन्हें दो साल के लिए चुना गया था, लेकिन अभी वापस से इन्हें जो है वो रीअपॉइंट कर लिया गया है। तो ध्यान रखना, प्रधानमंत्री के सलाहकार तो ये है अमित खरे। फिर है सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक ये कौन बने हैं, यानी कि एसएसबी के, यानी कि सशस्त्र सीमा बल के नए डीजी ये कौन बने हैं? तो ये बन गई हैं रश्मि शुक्ला। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। बात करें सशस्त्र सीमा बल की तो स्थापना हुई थी उन्नीस में, मुख्यालय है इसका नई दिल्ली, और आदर्श वाक्य ये है सेवा, सुरक्षा और भाईचारा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है किस एक्ट्रेस को दादा साहेब फाल्के अवार्ड वर्ष 2021 के लिए चुना गया। देखिए, अवार्ड ये 2021 का है, लेकिन अनाउंसमेंट इसकी हुई है 2023 में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अवार्ड 2021 का ही है, लेकिन बस अनाउंसमेंट ये इस साल हुई है। तो ये दादा साहेब फाल्के अवार्ड इस चुना गया है किसको, तो ये चुनी गई है वहीदा रहमान। आप ये फोटो देख सकते हैं, ये है वहीदा रहमान, इन्हें ही चुना गया है दादा साहेब फाल्के अवार्ड वर्ष 2021 के लिए। और ये कौन से नंबर का अवार्ड है, तो ये देखिए तिरपनवें नंबर का Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार है और वर्ष 2021 के लिए दिया गया है। पिछली बार जो ये अवार्ड था 2020 का, तो ये मिला था एक्ट्रेस आशा पारेख को, तो ये भी यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। इस बार चुनी गई है वहीदा रहमान और लास्ट टाइम ये थी आशा पारेख। फिर है नागालैंड विधानसभा के लिए निर्वाचित होने वाली पहली महिला विधायक ये कौन बनी है? तो देखिए, नागालैंड विधानसभा के लिए निर्वाचित होने वाली पहली महिला विधायक ये बन गई है Hekani Jakhalu, option number C.
देखिए ये कौन सी पार्टी से हैं, तो नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी से हैं ये हैं। और नागालैंड में 60 सदस्यीय जो है वो विधानसभा है और उसी में निर्वाचित होने वाली ये पहली महिला विधायक बन गई हैं। राजधानी की बात करें नागालैंड की तो ये है कोहिमा, मुख्यमंत्री है नेफ्यू रियो और राज्यपाल ये है ला गणेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के निदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो ये पदभार संभाला है तजिंदर गुप्ता ने। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, यानी कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड इसके जो डायरेक्टर हैं ये बन गए हैं Tajinder Gupta, option number B. B H E L जिसको शॉर्ट में भेल कहते हैं, इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1956 में और मुख्यालय ये है इसका नई दिल्ली में। फिर है एशियाई विकास बैंक यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उपाध्यक्ष जो है एडीबी बैंक के ये चुने गए हैं Bhargav Das Gupta, option number A. देखिए इंपॉर्टेंट है एडीबी बैंक, तो ध्यान रखिएगा इसके उपाध्यक्ष यानी कि वाइस प्रेसिडेंट ये चुने गए हैं Bhargav Das Gupta, option number A. बात करें एशियाई विकास बैंक की तो स्थापना हुई थी 1966 में, सदस्य देश है अड़सठ, मुख्यालय है इसका फिलीपींस में और अभी जो इसके प्रेसिडेंट हैं वो है मासा मासात्सुको अस्कावा। ठीक है, तो ये नाम भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। फिर है 19वें एशियाई खेलों में भारत ने अपना पहला स्वर्ण किसमें जीता है? तो 19वें एशियाई खेलों में अगर हम बात करें तो भारत ने अपना पहला स्वर्ण ये जीता है शूटिंग यानी कि निशानेबाजी में। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए एशियन गेम्स जो है वो फ़िलहाल चाइना में हो रहे हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। और कौन से नंबर के हैं, तो ये 19वें नंबर के फ़िलहाल हो रहे हैं चाइना में। और एशियन गेम की शुरुआत ये हुई थी 1951 में और कहाँ पर हुई थी, तो ये हुई थी दिल्ली में। और अभी जो है ये 2023 में ये हो रहे हैं चीन के हांगझाऊ प्रोविंस में और 23 सितंबर से लेकर 8 अक्टूबर तक ये चलेंगे। ध्वजवाहक की बात करें भारत की ओर से तो पुरुष हॉकी टीम के कप्तान थे हरमनप्रीत सिंह और महिला बॉक्सर लवलीना बोरगोहन ने जो है वो ध्वजवाहक के रूप में जो है पार्टिसिपेट किया था। फिर हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2023 में स्वर्ण पदक जीता है? तो ये जीत लिया है अपने देश भारत ने, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि हमारे देश की महिला क्रिकेट टीम ने एशियाई खेल 2023 में स्वर्ण पदक जीत लिया है। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। और इसका जो नेतृत्व कर रही थी भारतीय टीम को तो वो थी हरमनप्रीत कौर, ये भी ध्यान रखिए। और मैच किस किस के बीच में था, तो भारत और श्रीलंका के बीच में मैच था और श्रीलंका को 19 रनों से हराकर जो है भारत ने ये गोल्ड मेडल जीता है। और ये जो है भारत का एशियन गेम्स के लिए क्रिकेट इवेंट में पहला मेडल था, तो उसके लिए भी ये क्वेश्चन जो है वो इम्पॉर्टेंट हो जाता है।
फिर है भारत का पहला लाइट हाउस महोत्सव का आयोजन किस राज्य में हुआ? तो पहले लाइट हाउस फेस्टिवल की बात करें तो इसका आयोजन ये हुआ है गोवा में, ऑप्शन नंबर सी। देखिए लाइट हाउस महोत्सव का आयोजन ये केंद्रीय बंदरगाह, शिपिंग और जलमार्ग मंत्रालय ने किया है और उन्होंने कहा है कि लाइट हाउस हेरिटेज टूरिज्म अभियान के तहत देश के 75 ऐतिहासिक लाइट हाउस को पर्यटन स्थलों में परिवर्तित किया जाएगा। और ये कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है गोवा में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर है किस राज्य में विश्वनाथ घाट को भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 ये नामित किया गया है? तो ये है कहाँ पर? तो ये है असम में। ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए असम में है विश्वनाथ घाट या विश्वनाथ घाट, इसको भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव 2023 के लिए नामित किया गया और ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर ये स्थित है और विश्वनाथ घाट को लोकप्रिय रूप से गुप्त काशी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। फिर है उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की 31वीं बैठक का आयोजन ये कहाँ किया जाएगा? तो देखिए अगर बात करें नॉर्दर्न रीजनल काउंसिल की तो इसकी 31वीं मीटिंग ये कहाँ पर आयोजित हो रही है? तो ये हो रही है पंजाब में। और पंजाब में भी कहाँ हो रही है? तो ये हो रही है अमृतसर में। मोर प्रिसाइज अगर हम बात करें तो अमृतसर में हो रही है पंजाब में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और इसकी अध्यक्षता ये कर रहे हैं अमित शाह। और इसमें जो है वो राज्य और केंद्र शासित दोनों शामिल हैं। और राज्य कौन-कौन से हैं? तो ये है पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और हिमाचल प्रदेश। अगर बात करें यूटी की तो उसमें शामिल है दिल्ली, जम्मू कश्मीर, लद्दाख और चंडीगढ़। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है हाल ही में भारत सरकार के द्वारा किस देश के नागरिकों के लिए वीज़ा सर्विसेज को सस्पेंड कर दिया गया? तो ये सस्पेंड हुई है कनाडा की जो वीज़ा सर्विस थी उसको सस्पेंड कर दिया गया। देखिए अभी हाल फिलहाल में कनाडा और इंडिया के बीच में काफ़ी कंट्रोवर्सी चल रही है और उसी को लेकर जो है अभी जो वीज़ा सर्विसेज हैं वो बंद कर दी गई हैं भारत सरकार के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। कनाडा की बात करें तो राजधानी है ओटावा, मुद्रा है यहाँ की डॉलर और प्रधानमंत्री ये है जस्टिन ट्रूडो। देखिए कनाडा में एक ऑनलाइन वीज़ा आवेदन केंद्र है जिसका नाम है बीएलएस इंटरनेशनल। उसी ने उसके द्वारा अपनी एक वेबसाइट पर इस संबंध में नोटिस दिया है कि भारत सरकार ने जो है वीज़ा सर्विसेज जो है वो बंद कर दी है कनाडा लोगों के लिए। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि रिसेंटली काफ़ी कंट्रोवर्सी चल रही है बिटवीन इंडिया एंड कनाडा। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन आपको याद रखना है।
फिर है भारत ड्रोन शक्ति 2023 शो का उद्घाटन किसने किया? तो इस शो का उद्घाटन ये किया है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और ये उद्घाटन ये हुआ कहाँ है? तो देखिए गाजियाबाद में, यानी कि उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में हिंडन एयर बेस पर भारत ड्रोन शक्ति 2023 प्रदर्शनी का उद्घाटन किया गया है। और इस अवसर पर पहले C two nine five megawatt transport aircraft को भी भारतीय वायुसेना में शामिल किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और किसके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया? तो ये किया गया है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा। फिर है अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने किसे अपना साइंस चीफ नियुक्त किया है? तो नासा ने अभी अपना साइंस चीफ ये नियुक्त किया है निकोला फोक्स को। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ये बनी है नासा की पहली महिला साइंस चीफ। नासा की बात करें तो फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट हो जाती है। फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में और मुख्यालय इसका Washington DC, United States of America में। फिर है हाल ही में किस राज्य में पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित किया गया? तो पहला मदर मिल्क बैंक ये स्थापित हुआ है उत्तराखंड में। ऑप्शन नंबर सी। देखिए यह उन बच्चों के लिए आशा होगी जिनकी माता जो है वो प्रसव के दौरान मर जाती हैं और इस सुविधा से नवजात शिशु तक माँ के दूध के पोषक तत्व जो है वो काफ़ी हद तक पहुँच जाएंगे और इस योजना के तहत स्तनपान कराने वाली महिलाएं बैंक को दूध दान कर सकेंगी। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कहाँ पर शुरू हुआ है, तो ये हुआ है उत्तराखंड में। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर इसके अलावा हमारी पीडीएफ है करंट अफेयर की, जिसमें लास्ट आठ महीने का करंट अफेयर हमने कवर किया है, पूरा होलिस्टिक हर एक टॉपिक को डिस्कस किया है। तो ये आप परचेज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इस पीडीएफ को परचेज़ कर सकते हैं। फिर है किस राज्य सरकार ने 2025 तक भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य रखा? तो भारत का पहला हरित राज्य बनने का लक्ष्य 2025 तक ये रखा है हिमाचल प्रदेश ने। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर है राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो स्मार्ट सिटी सम्मेलन की बात करें तो ये आयोजित हो रहा है इंदौर में। ऑप्शन नंबर डी। देखिए इंदौर जो है वो काफ़ी स्वच्छ शहर के रूप में लगातार कई सालों से टॉप पर रहा है, तो वहीं पे स्मार्ट सिटी सम्मेलन ये आयोजित हो रहा है इंदौर में। इंदौर कहाँ पर है? तो ये है मध्य प्रदेश में। इस इस कॉन्फ्रेंस में देश भर की स्मार्ट सिटी अपने अपने प्रोजेक्ट के मॉडल और नवाचार की जानकारी शेयर करेंगे और स्मार्ट सिटी मिशन को लागू करने के मामले में मध्य प्रदेश का जो सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार मिला है, उसके बाद तमिलनाडु ने दूसरा स्थान हासिल किया है और राजस्थान और उत्तर प्रदेश ने संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर ये लोग रहे हैं। तो पहले स्थान पर है एमपी, फिर है तमिलनाडु और थर्ड पे है राजस्थान और यूपी दोनों। फिर है फीबा बास्केटबॉल विश्व कप 2023 किस टीम ने जीता है? तो फीबा की बात करें तो ये जीता है जर्मनी ने, ऑप्शन नंबर डी। देखिए फीबा की फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बास्केटबॉल फेडरेशन। स्थापना हुई थी 1932 में, मुख्यालय है स्विट्ज़रलैंड में और इसके जो प्रेसिडेंट है वो है शेख सऊद अली अल थानी। तो ये ध्यान रखिएगा। फिर है पांचवें विश्व कॉफ़ी सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ हुआ? तो ये शुरू हुआ है कहाँ पर? तो ये हुआ है कर्नाटक में, ऑप्शन नंबर सी। देखिए यह कार्यक्रम एशिया में पहली बार हो रहा है और इसकी जो थीम है वो है sustainability through circular economy and regenerative agriculture. अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी संगठन की अगर हम बात करें स्थापना की तो ये हुई थी उन्नीस सौ तिरसठ में और मुख्यालय ये है इसका लंदन में। तो ये इन्फॉर्मेशन भी आपको ध्यान रखनी है और थीम से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो आपको ज़रूर याद रखना है, मैं आपको कई बार बोल चुकी हूँ। फिर एक किस राज्य ने 21 साल से कम उम्र के लोगों पर हुक्का तंबाकू उत्पादकों पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगा है कर्नाटक सरकार ने, ऑप्शन नंबर डी। देखिए कर्नाटक सरकार की अगर हम बात करें तो राज्य के भीतर हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाने का फैसला लिया है और तंबाकू उत्पाद जैसे कि सिगरेट खरीदने की न्यूनतम आयु अब 18 से बढ़ाकर ये 21 वर्ष कर दी है, मतलब इस पर वो लोग विचार कर रहे हैं। कर्नाटक की बात करें, राजधानी है बेंगलोर, मुख्यमंत्री है यहाँ के सिद्धारमैया, अभी रिसेंटली बने थे, और राज्यपाल ये हैं थावरचंद गहलोत। फिर है बत्तीसवें व्यास सम्मान के लिए किसे चुना गया? तो बत्तीसवें व्यास सम्मान के लिए चुना गया है डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को, ऑप्शन नंबर डी। प्रसिद्ध हिंदी लेखक हैं डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी के 2018 के व्यंग उपन्यास पागल खाना को बत्तीसवें व्यास सम्मान के लिए चुना गया है। देखिए व्यास सम्मान जो है वो भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला ज्ञानपीठ पुरस्कार के बाद दूसरा सबसे बड़ा साहित्य सम्मान है और इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में बिरला फाउंडेशन ने की थी, तो ये भी ध्यान रखना है। फिर है फीफा के अध्यक्ष का कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया, इनका नाम क्या है? तो फीफा का जो अध्यक्ष है इनका कार्यकाल बढ़ाया गया, नाम है इनका ज्ञानी इन्फेंटिनो, ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फीफा की बात करें तो फुल फॉर्म है federation international the football association, स्थापना हुई थी 1904 में और मुख्यालय ये है ज्यूरिख स्विट्ज़रलैंड में। फिर सी चैले सी चेंज क्लाइमेट के लिए किसे भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? तो शी चेंजेस क्लाइमेट इसके राजदूत हैं भारतीय, ये है Shreya Ghodawat, option number A. फिर नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Ram Shahi Prasad Yadav, option number A. Nepal की बात करें तो राजधानी है काठमांडू, करेंसी है नेपाली रुपया, प्रधानमंत्री है पुष्प कमल दहल प्रचंड और राष्ट्रपति ये है रामचंद्र पौडेल।
फिर वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 के अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश ये कौन सा है? तो सबसे खुशहाल देश की बात करें दुनिया का तो ये है फिनलैंड। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। भारत की बात करें तो 126वें स्थान पर है और सबसे नीचे तो ये अफगानिस्तान है एक स्थान पर। फिर हाल ही में दिल्ली की नई मेयर ये कौन बनी है? तो दिल्ली की नई मेयर ये बन गई है शैली ओबरॉय, ऑप्शन नंबर ए। फिर तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? तो तेलंगाना की पहली मुख्य सचिव पहली महिला मुख्य सचिव तो ये बन गई हैं Shanti Kumari, option number B. Telangana की बात करें तो स्थापना हुई थी 2014 में 2 जून को। राजधानी है हैदराबाद, मुख्यमंत्री है के चंद्रशेखर राव और गवर्नर ये है तमिलिसाई सौंदरराजन। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। फिर हाल ही में मैनुअला रोका बोटे को किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया? तो ये पहली प्रधानमंत्री नियुक्त हुई है महिला, ये है इक्वेटोरियल गिनी से। ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, किसी भी देश में पहली महिला नियुक्त होती है प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति या कोई भी अगर इवेंट हो और पहली बार किसी महिला को उस पोजीशन पे अपॉइंट किया गया हो तो वो क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। जैसे कि यहाँ पर ये पहली महिला नियुक्त हुई है इक्वेटोरियल गिनी की मैनुअला रोका बोटे, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और राजधानी है इसकी मलाबो और यहाँ की मुद्रा तो ये मध्य अफ्रीकी सी एफ ए फ्रैंक। फिर लगातार दूसरी बार त्रिपुरा के मुख्यमंत्री ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Manik Saha, option number A. देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा? कि एक स्टैटिक फैक्ट याद रखना, अनुच्छेद एक में इस चीज़ की बात की गई है। त्रिपुरा की बात आई है तो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर में, राजधानी है अगरतला और अभी यहाँ के मुख्यमंत्री फिर से बन गए हैं मानिक शाह, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो पांचवी बार नागालैंड के मुख्यमंत्री ये बन गए Neiphiu Rio, option number D. Nagaland की बात करें, स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरसठ में और राजधानी है यहाँ की कोहिमा। हाल ही में प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 किसने जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये अवार्ड जीता है सर डेविड चिपरफील्ड ने। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, यह पुरस्कार जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वास्तुकला के सर्वोच्च सम्मान के रूप में माना जाता है। स्थापना हुई थी 1979 में और ये इसको वास्तुकला का नोबेल भी कहा जाता है। फिर हाल ही में कौन सा राज्य ई कैबिनेट वाला देश का चौथा राज्य बन गया है? तो ई कैबिनेट को अपनाने वाला देश का चौथा राज्य ये बन गया है त्रिपुरा, ऑप्शन नंबर ए। देखिए, डिजिटल पहल के साथ त्रिपुरा जो है वो ई कैबिनेट की शुरुआत करने वाला चौथा राज्य बन गया है और इससे पहले उत्तराखंड, यूपी और अरुणाचल प्रदेश ने इस परियोजना की शुरुआत की थी और अब चौथा राज्य ये बन गया है त्रिपुरा।
फिर है हाल ही में किसे प्रतिष्ठित एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित हुई हैं पलक शर्मा। ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर हाल ही में भगत सिंह की 116वीं जयंती ये कब मनाई गई है? तो ये मनाई गई है 28 सितंबर को। ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए 28 सितंबर 2023 को भगत सिंह की 116वीं जयंती ये मनाई गई है, क्योंकि 28 सितंबर को ही इनका जो है वो पंजाब के बंगा में जन्म हुआ था। 23 मार्च की बात करें अगर हम तो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को उस दिन फांसी हुई थी और इसको हम मनाते हैं शहीद दिवस के रूप में। फिर हाल ही में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने समुद्री मछली से सी रॉबिन्स की एक नई प्रजाति कौन से राज्य में खोजी है? तो ये मिली है कहाँ पर? तो ये मिली है पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल में। ऑप्शन नंबर डी। देखिए इसे गर्नाट्स या सी रॉबिन्स के नाम से जानते हैं और इसका जो परिवार है मतलब कौन सी फैमिली से ये है, तो ये ट्राइग्लिडे फैमिली से। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात आई है तो मुख्यालय है कोलकाता और स्थापना हुई थी 1916 में। फिर एक कला क्रांति मिशन हाल ही में कहाँ लॉन्च किया गया? तो कला क्रांति मिशन ये हाल ही में लॉन्च किया है पश्चिम बंगाल में। ऑप्शन नंबर बी। शुरुआत ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल आनंद बोस के द्वारा की गई और उद्देश्य है इसका सॉफ्ट पावर को बढ़ाना। फिर यूनेस्को ने किस देश के ओडेसा को डेंजर साइट में एक विश्व धरोहर घोषित किया है? तो ये घोषित हुआ है कहाँ का? ये है यूक्रेन का। ऑप्शन नंबर बी। देखिए अभी विश्व धरोहर की बात आ ही गई है तो मैं आपको बता दूं भारत में कितने हो गए हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो ये हो गए हैं बयालीस। दो अभी रिसेंटली जुड़े हैं, इकतालीसवां और बयालीसवां। इकतालीस है शांति निकेतन और बयालीसवें नंबर पर जुड़े हैं होयसल के मंदिर। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। और अभी भारत में जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है यूनेस्को की तरफ से, तो वो है बयालीस। और ये जो साइट का नाम मैंने आपको बताया ओडेसा को डेंजर साइट, ये है कहाँ पर? तो ये है यूक्रेन में। यूनेस्को की बात करें तो फुल फॉर्म है the United Nation Educational Scientific and Cultural Organization. मुख्यालय इसका पेरिस में है। महानिदेशक है एंड्रे अजोले। स्थापना हुई थी 1945 में और संगठन में एक सौ तिरानवे सदस्य और 11 सहयोगी सदस्य हैं। फिर है never give an inch fighting for the America I love नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये पुस्तक लिखी है माइक पॉम्पियो ने। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। फिर अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस ये मनाया गया है 24 जनवरी को। ऑप्शन नंबर बी। देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा ने शांति और विकास में शिक्षा की भूमिका को महत्व देने के लिए इसकी शुरुआत की थी और थीम तो इसको याद रखनी है आपको, जो कि है लोगों में निवेश, शिक्षा को प्राथमिकता देना, यानी कि to invest in people, prioritise the education. तो ये थीम आपको याद रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और कब मनाया गया है? 24 जनवरी को। फिर है हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किसे पहली कॉम्बैट यूनिट की कमान सौंपी है? तो ये सौंपी है सालेजी धामी को। ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगर बात करें इंडियन एयरफोर्स की तो मुख्यालय है नई दिल्ली में, स्थापना हुई थी 1932 में। आदर्श वाक्य तो संस्कृत में है नभ स्पर्शम दीप्तम, यानी कि touch the glory with touch the sky with glory, या फिर महिमा के साथ आकाश को छुओ। तो ये आदर्श वाक्य भी आपको ध्यान रखना है। फिर है पूर्वोत्तर में पहला संपीड़ित बायोगैस संयंत्र किस राज्य में बनाया गया, यानी कि फर्स्ट कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट ये कहाँ पर हुआ है नॉर्थ ईस्ट में? तो ये बनाया जा रहा है असम में। ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, असम के कामरूप जिले के सोनापुर में पूर्वोत्तर भारत की पहली संपीड़ित बायोगैस संयंत्र परियोजना का उद्घाटन किया और इस संयंत्र की उत्पादन क्षमता पाँच टन प्रतिदिन संपीड़ित बायोगैस होगी, जो कच्चे माल जैसे गोबर, नगर निगम का जो ठोस कचरा है उससे उत्पादित की जाएगी। और ये कहाँ हो रहा है? तो ये हो रहा है असम में। फिर है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ के नए महासचिव कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Shailesh Pathak, option number C. FICCI की बात करें तो देखिए फुल फॉर्म है इसकी federation of Indian chambers of commerce and industries, स्थापना हुई थी 1927 में, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में और इसके अध्यक्ष तो ये सुब्रकांत पांडा। फिर हाल ही में किस देश के सुप्रीम कोर्ट ने पूरे देश में गर्भपात को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया? तो ये हुआ है मैक्सिको में, ऑप्शन नंबर सी। देखिए, अब मैक्सिको में किसी भी महिला या स्वास्थ्यकर्मी को गर्भपात के लिए सज़ा नहीं दी जाएगी। इससे पहले जो था मैक्सिको मैक्सिको में गर्भपात कराने वाली महिलाओं को तीन साल तक की जेल और जुर्माने का सामना करना पड़ता था। फिर हाल ही में एएसआई ने किस राज्य में 1300 वर्ष पुराने स्तूप की खोज की है? तो ये खोज हुई है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर डी। एएसआई की बात करें तो फुल फॉर्म है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, स्थापना हुई थी 1861 में। संस्थापक है इसके अलेक्जेंडर कनिंघम, महानिदेशक तो ये है प्रोफेसर किशोर कुमार बासा। मुख्यालय है नई दिल्ली में और मूल संगठन यानी कि पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन तो ये है इसका संस्कृति मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में आयोजित अट्ठा दिल्ली में आयोजित आठवीं रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि कौन है? तो ये है Giorgia Meloni, option number A. देखिए, इटली के प्रधानमंत्री हैं जियो जियो जॉर्जिया मेलोनी, ये आठवें रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि हैं और ये डायलॉग हो रहा है नई दिल्ली में। इसका विषय तो ये है provocation, uncertainty, turbulence, light house in the tempest.
फिर है महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2030 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये किस देश की टीम ने जीता है? तो ये है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन नंबर डी। देखिए ऑस्ट्रेलिया ने लगातार छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब जीत लिया और फाइनल मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को हराया है। प्लेयर ऑफ द मैच तो ये बनी है बेथ मूनी और प्लेयर ऑफ द सीरीज तो ये बनी है एशले गार्डनर। दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज एमवी गंगा विलास इंपॉर्टेंट है। ये किन दो स्थानों के बीच अपनी पहली यात्रा इसने पूरी की है? तो इसने अपनी पहली यात्रा ये पूरी की है बनारस से डिब्रूगढ़, ऑप्शन नंबर ए। अभ्यास दस्तलिक 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित हुआ है? तो ये हुआ है उज्बेकिस्तान और भारत के बीच में दस्तलिक 2023। ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। और ये जो अभ्यास है ये हुआ कहाँ है? तो ये हुआ है उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में। फिर है विश्व वन्य जीव कब मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव दिवस तो ये मनाते हैं हर साल 3 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए। इस वर्ष के विश्व वन्यजीव दिवस की थीम है वन्यजीव संरक्षण के लिए भागीदारी। और विश्व वन्यजीव दिवस जो है वो जंगली जानवरों और पौधों की रक्षा के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। फिर हाल ही में वियतनाम के नए राष्ट्रपति ये कौन बने हैं? तो वियतनाम के नए राष्ट्रपति ये बन गए हैं वो वान थियोंग। तो ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। वियतनाम की बात करें तो देखिए दक्षिण पूर्व एशियाई देश है ये, राजधानी इसकी हनोई है, मुद्रा है वियतनामी, प्रधानमंत्री तो ये है फाम मिन चिन और यहाँ के राष्ट्रपति ये बन गए हैं वो वान थियोंग। नाम भी इनके बड़े अजीब होते हैं तो याद रखिएगा, ये है वियतनाम के नए प्रेसिडेंट। फिर है बाजरा महोत्सव 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? तो ये आयोजित हुआ है भोजपुर में, ऑप्शन नंबर ए। और भारत पहल के तहत जो यूएन है उसने वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष भी घोषित किया था, ये भी ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। फिर है महिला प्रीमियर लीग का पहला संस्करण कहाँ शुरू हुआ? तो ये पहला संस्करण ये शुरू हुआ था भारत में, ऑप्शन नंबर सी। और इसका प्रशासक जो था वो था भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बोर्ड और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ये मैच थे, मेजबानी की थी भारत ने और ये पहला खिताब जीत लिया था मुंबई इंडियंस ने और रनर अप रही थी दिल्ली कैपिटल्स, तो ये भी ध्यान रखना है। पुरुष भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नए कोच ये कौन बने हैं? तो ये नए कोच बन गए हैं Craig Fulton, option number A. Hockey India की बात करें तो स्थापना हुई थी 2009 में, मुख्यालय है नई दिल्ली और अध्यक्ष है इसके कौन? दिलीप तिर्की।
फिर है जल संरक्षण के लिए जल शक्ति अभियान जिसका नाम है कैच द रेन 2023 को किसने शुरू किया? तो ये शुरू किया है हमारे देश की राष्ट्रपति ने, जिनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। तो ऑप्शन नंबर जो सी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। यह अभियान जो है मानसून के मौसम में जल संरक्षण को जन अभियान में बदलने का एक प्रयास है। थीम है इसकी source sustainability for drinking water. हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2023 किसने जीती? तो ये जीत ली है किसने? तो ये जीती है कर्नाटक ने, ऑप्शन नंबर सी। और ये जो 2022-23 की संतोष ट्रॉफी है ये इसका छिहत्तरवां संस्करण था और ये एक राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता है। हाल ही में भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर ये कौन बने हैं? तो इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं सैतन दास। तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए अस्सीवें नंबर की बात करें तो ये ग्रैंड मास्टर थे विघ्नेश एन आर। इक्यासीवें नंबर पे मैं आपको बताया है अभी। बयासीवें ग्रैंड मास्टर तो ये बने हैं बुप्पल्ला प्रणीत और तिरासीवें ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं आदित्य सामंत। फिर हाल ही में दुनिया का पहला बांस क्रैश बैरियर किस राज्य के राजमार्ग पर स्थापित किया गया? तो ये स्थापित हुआ है महाराष्ट्र में, ऑप्शन नंबर ए। देखिए महाराष्ट्र के चंद्रपुर और यवतमाल जिले को जोड़ने वाले राजमार्ग पर दुनिया का पहला 200 मीटर लंबा बांस क्रैश बैरियर स्थापित किया गया है। तो ये ध्यान रखना। और ये बेसिकली क्या है, पर्यावरण संबंधी चिंताओं का समाधान करने के लिए इसका एक विकल्प हम इसको मान सकते हैं, उसी के लिए ये एक पहल शुरू की गई है। फिर हाल ही में भारत के लेखा महानियंत्रक यानी कि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं S S Dubey, option number B. C G A की बात करें यानी कि कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स की, तो ये भारत सरकार के लेखांकन मामलों के प्रधान सलाहकार होते हैं और अनुच्छेद 148 के अनुसार भारत का एक नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक होगा। ये बात भी इसमें, ये बात है अनुच्छेद 148 में। फिर हाल ही में अट्टुकल पोंगाला का आयोजन ये कहाँ हुआ? तो अट्टुकल पोंगाला इसका आयोजन ये हुआ है केरला में, ऑप्शन नंबर सी। फिर क्वेश्चन है आपका, एशियाई खेलों में किसे भारतीय खिलाड़ी को आ, मतलब किस भारतीय खिलाड़ी को भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के प्रमुख कोच के रूप में नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्त हुए हैं वी वी एस लक्ष्मण एशियाई खेलों के लिए। तो ऑप्शन नंबर जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। हाल ही में मध्य प्रदेश का तिरपनवा जिला ये कौन सा बना है? तो तिरपनवा जिला मध्य प्रदेश का ये बन गया है मऊगंज, ऑप्शन नंबर सी। फिर है भारतीय नौसेना ने सबसे बड़े द्विवार्षिक समुद्र अभ्यास जिसका नाम है ट्रोपेक्स 2023 ये कहाँ आयोजित किया है? तो ये हुआ है इंडियन ओशन यानी कि हिंद महासागर में, ऑप्शन नंबर सी। फिर है उन्नीसवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? तो बिम्स्टेक की जो ये बैठक थी ये आयोजित हुई है बैंकॉक थाईलैंड में, ऑप्शन नंबर बी।
बिम्स्टेक की बात करें तो फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। मुख्यालय इसका ढाका बांग्लादेश में और सदस्य देश ये है बांग्लादेश, भूटान, भारत, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड। फिर है नेपाल के नए राष्ट्रपति ये कौन बने हैं? तो नए राष्ट्रपति हैं नेपाल के, ये बन गए हैं Ramchandra Paudel, option number A. Nepal की बात करें तो देखिए भारत का पड़ोसी देश है और एशिया महाद्वीप में ये स्थित है। राजधानी है काठमांडू, करेंसी है नेपाली रुपया और यहाँ के प्रधानमंत्री ये है पुष्प कमल दहल प्रचंड, तो ये भी ध्यान रखना है। फिर क्वेश्चन है आपका, किस देश ने इलीगल माइग्रेशन बिल ये पेश किया? तो इलीगल माइग्रेशन बिल ये पेश किया है ब्रिटेन ने, ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए ब्रिटेन ने ये बिल पेश किया है और ब्रिटेन के जो प्रधानमंत्री ऋषि सुनक उनके द्वारा ये बिल पेश किया गया और इसका उद्देश्य है हज़ारों प्रवासियों को छोटी नाव पर इंग्लिश चैनल पार करने से रोककर अवैध अप्रवासन के मुद्दे से निपटना। फिर है कौन सा देश करतारपुर कॉरिडोर में थीम पार्क पार्क जो है वो विकसित करेगा? तो ये विकसित कर रहा है Pakistan, option number B. Pakistan की बात करें तो राजधानी है इस्लामाबाद, मुद्रा है इसकी पाकिस्तानी रुपया और यहाँ के प्रधानमंत्री तो ये है अनवर उल हक, तो ये भी ध्यान रखिएगा। फिर है हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड यानी कि एच यू एल के नए प्रबंध निदेशक और सी ई ओ ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Rohit Jawa, option number B. देखिए एच यू एल की बात करें तो स्थापना हुई थी 1933 में और मुख्यालय इसका मुंबई में। फिर हाल ही में आर बी आई ने आई सी आई सी आई बैंक के एम डी और सी ई ओ के रूप में किसे पुनर्नियुक्त किया है, करने को मंजूरी दी है? तो ये दी है संदीप बख्शी को, option number B. ICICI bank की बात करें तो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में और मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में। फिर हाल ही में किस राज्य ने लाडली बहना योजना की शुरुआत की? तो इस योजना की शुरुआत ये की है मध्य प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर सी। और इस योजना के तहत जो 23 से 60 साल की उम्र की महिलाएं हैं उनको प्रति माह एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे और इस योजना का लाभ केवल उन्हीं महिलाओं को मिलेगा जिनके परिवार की वार्षिक आय ढाई लाख से कम है और जिनके पास पाँच एकड़ से कम की ज़मीन है। इस योजना का उद्देश्य महिलाओं को आर्थिक स्वतंत्रता से वृद्धि करना और उनके स्वास्थ्य और पोषण की स्थिति में सुधार करना है। फिर ऑस्कर पुरस्कार 2023 में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग का अवार्ड किसने जीता? तो ये जीत लिया है नाटू नाटू ने, जो है आर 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 मूवी से, तो ये भी ध्यान रखिएगा। फिर है हाल ही में किस देश में माउंट मेरापी ज्वालामुखी इसका विस्फोट हुआ है? तो ये हुआ है इंडोनेशिया, ऑप्शन नंबर डी। फिर है माधव राष्ट्रीय उद्यान जो खबरों में था किस राज्य में स्थित है? तो ये है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी।
फिर हाल ही में सी ओ टू को समुद्र के नीचे स्टोर करने वाला पहला देश ये कौन सा बना है? तो पहला देश ये बन गया है डेनमार्क, ऑप्शन नंबर सी। देखिए, डेनमार्क ने उत्तरी सागर के नीचे 1800 मीटर कार्बन डाइऑक्साइड को स्टोर करने के लिए एक परियोजना का उद्घाटन किया, जो विदेशों से आयातित आयातित सी ओ टू को दफनाने वाला दुनिया का पहला देश बन जाएगा। डेनमार्क की बात करें तो राजधानी है कोपनहेगन, आधिकारिक भाषा तो ये है डेनिश और मुद्रा है यहाँ की क्रोन। फिर भारत में पहली बुलेट ट्रेन कब तक चलेगी? तो पहली बुलेट ट्रेन भारत में ये चलेगी 2026 तक, ऑप्शन नंबर बी। देखिए, रेलवे और दूरसंचार मंत्री जो हैं अश्विनी वैष्णव, उनके अनुसार भारत में पहली बुलेट ट्रेन ये अगस्त 2026 में सेवा शुरू करेगी। भारतीय रेलवे जो है अहमदाबाद गुजरात से मुंबई और महाराष्ट्र तक 508 किलोमीटर के मार्ग पर देश की पहली बुलेट ट्रेन का निर्माण कर रहा है। फिर है, हाल ही में किस देश ने बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी 2022-23 जीती है? तो ये जीत ली है भारत ने, ऑप्शन नंबर ए। और यह लगातार चौथी बार है जब टीम इंडिया ने इस ट्रॉफी पर अपना कब्जा जमाया है। फिर है शंघाई सहयोग संगठन के पर्यटन मंत्रियों की बैठक ये कहाँ आयोजित हुई है? तो ये आयोजित हुई है यूपी के वाराणसी में, ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, वाराणसी में एससीओ की पहली सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया, ये भी ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आपसे पूछे कि भारत की पहली सांस्कृतिक राजधानी तो ये है वाराणसी, जो कि एससीओ की पहली सांस्कृतिक राजधानी है, ध्यान रखिएगा। एससीओ फुल फॉर्म है शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, स्थापना हुई थी 2001 में, मुख्यालय है चाइना के बीजिंग में और महासचिव ये हैं झांग मिंग। फिर रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य ये कौन सा बना है? तो <clears throat> ये बन गया है उत्तराखंड, ऑप्शन नंबर बी। फिर नए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉक्स GPT-4 को किसने लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया है ओपन एआई ने, ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए, अमेरिका की artificial intelligence research firm open AI ने चैट जीपीटी की सफलता के बाद एक नए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉक्स जो कि है जीपीटी फोर को लॉन्च किया है। और चैटबॉट फर्म ओपन एआई का कहना है कि चैट जो जीपीटी फोर है ये अधिक रचनात्मक और विश्वसनीय है और साथ ही पिछले मॉडल जीपीटी थ्री की तुलना में बहुत अधिक एडवांस है, तो ध्यान रखना। और ये आपको नॉर्मली नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको प्रति माह बीस डॉलर का भुगतान करना पड़ेगा। फिर संयुक्त भारत सिंगापुर अभ्यास जिसका नाम है बोल्ड कुरुक्षेत्र, ये कहाँ पर आया प्रतिष्ठित हुआ है? तो ये हुआ है जोधपुर में, ऑप्शन नंबर बी। फिर किस शहर में पहली मेथनॉल संचालित बसों का अनावरण किया जाएगा? तो ये हुआ है बेंगलोर में, ऑप्शन नंबर सी। देखिए, केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री हैं नितिन गडकरी, उनके द्वारा बेंगलुरु में पहली मेथनॉल संचालित बसों का अनावरण किया जाएगा और इसका उद्देश्य है प्रदूषकों के स्तर को कम करना और एम डी वन फाइव यानी कि पंद्रह प्रतिशत मेथनॉल के साथ डीजल बस पायलट परीक्षण शुरू होगा।
फिर है आ, किस डॉक्यूमेंट्री फिल्म को बेस्ट डॉक्यूमेंट्री अवार्ड मिला है, मतलब बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड ऑस्कर 2023 से सम्मानित किया गया है? तो ये है the elephant whisper. Option number जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। देखिए नेटफ्लिक्स की एक डॉक्यूमेंट्री है द एलिफेंट विस्पर्स, इसी को ऑस्कर अवार्ड से नवाजा गया है। और इसको किस कैटेगरी में मिला है? तो डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट मूवी कैटेगरी में इसको ये अवार्ड मिला है। तो नाम याद रखिएगा द एलिफेंट विस्पर्स। फिर वन नेशन वन चालान पहल करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो देखिए आजकल ये बहुत चल रहा है वन नेशन वन चालान, वन नेशन वन इलेक्शन, काफ़ी सारे ये आ गए हैं। और उसी में वन नेशन वन चालान ये शुरू करने वाला पहला राज्य, ये पहल शुरू करने वाला पहला राज्य तो ये बन गया है गुजरात। देखिए वन नेशन वन चालान पहल का उद्देश्य ट्रैफिक पुलिस और क्षेत्रीय परिवहन कार्यालयों जैसे सभी संबंधित एजेंसियों को ट्रैफिक जुर्माना और डेटा एकीकृत करना है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई वन नेशन वन चालान पहल एक ऐसी प्रणाली बनाने का प्रयास करती है जो सीसीटीवी नेटवर्क के माध्यम से यातायात उल्लंघन का पता लगा सके। फिर हाल ही में दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा किसे घोषित किया गया? तो सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा एशिया में ये हुआ है Delhi international airport, option number B. Indira Gandhi अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को लगातार पांचवी बार जो है भारत और दक्षिण एशिया में सर्वश्रेष्ठ घोषित किया गया है। फिर हाल ही में वाईकॉम 18 ने अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये नियुक्त हुए हैं M S Dhoni, option number जो डी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। स्थापना की बात करें तो हुई थी 2007 में, मुख्यालय है मुंबई में और सीईओ ये है ज्योति एस देशपांडे। फिर हाल ही में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में कौन सा देश जो है वो शीर्ष पर है? तो आतंकवाद सूचकांक में टॉप पर है अफगानिस्तान, ऑप्शन नंबर बी। देखिए ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स की बात करें तो इसके अनुसार अफगानिस्तान लगातार चौथे वर्ष आतंकवाद में सबसे अधिक प्रभावित देश बना हुआ है और यह सूचकांक सिडनी में स्थित think tank institute for economics and peace के द्वारा जारी होता है और भारत का स्थान है तेरहवां। सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित हुई हैं शिव शंकरी, ऑप्शन नंबर डी। देखिए अवार्ड में अगर 2022-21 लिखा है तो आप कंफ्यूज नहीं होना, ये मिले हैं 2023 में, लेकिन अवार्ड्स भले ही ये पुराने हैं लेकिन मिले हैं आप ये इस साल में। तो ऐसे सरस्वती सम्मान 2022 ये हुआ है शिव शंकरी को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए तमिल लेखिका है शिव शंकरी, इनको उनकी पुस्तक जिसका नाम है सूर्यवंशम उसके लिए वर्ष 2022 की सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है। यह तमिल भाषा में प्रकाशित संस्मरण है और 2019 में ये प्रकाशित हुई थी। फिर है शिक्षा मंत्रालय के अनुसार किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये है बिहार की। ऑप्शन नंबर जो ए है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। बिहार सबसे कम है और इसके बाद अरुणाचल प्रदेश और फिर राजस्थान, और सबसे अधिक जो साक्षरता दर है ये है केरल की। फिर है एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य महिला आहार 2023 कहाँ शुरू हुआ था? तो ये हुआ था दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी। किस अंतर्राष्ट्रीय अदालत ने रूसी राष्ट्रपति पुतिन के खिलाफ गिरफ्तारी वारंट जारी किया? तो ये किया हुआ है अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने, ऑप्शन नंबर डी। और इन्हें किस लिए आ, मतलब इशू किया गया है? तो देखिए युद्ध में, यूक्रेन में जो युद्ध अपराधों के लिए अदालत ने कहा कि पुतिन यूक्रेनी बच्चों के अपहरण और निर्वासन के लिए जिम्मेवार है और इसीलिए ये आ, जो है अरेस्ट करने के वारंट जो है वो इनके खिलाफ इशू किए गए हैं। आईसीसी की बात करें, स्थापना हुई थी 2002 में, मुख्यालय इसका नीदरलैंड के द हेग में। फिर है पृथ्वी के किस पड़ोसी ग्रह पर वैज्ञानिकों को पहली बार सक्रिय ज्वालामुखी मिला? तो ये ज्वालामुखी मिला है शुक्र पर, option number C. ATP Masters 1000 का खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी ये कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं Rohan Bopanna, option number C. फिर है Vipin the man behind the uniform पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक है Rachna Bisht Rawat, option number B. अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 21 मार्च को, ऑप्शन नंबर ए। और थीम आपको याद रखनी है जो कि है वन और स्वास्थ्य। दुनिया की पहली सैंड बैटरी किस देश में स्थापित की गई? तो ये स्थापित हुई है फिनलैंड में, option number A. Sand battery एक उच्च तापमान तापीय ऊर्जा भंडारण है और जो अपने भंडारण माध्यम के रूप में रेत या रेत जैसी सामग्री का उपयोग करता है। यह रेत में ऊर्जा को उष्मा के रूप में संग्रहित करता है, ये ध्यान रखना है। और ये कहाँ किस में हुई है? फिनलैंड में हुई है। और हैप्पीनेस इंडेक्स में ये टॉप पर है और भारत 126वें स्थान पर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है हाल ही में अजंता एलोरा महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो ये मनाया गया है महाराष्ट्र में, option number C. Entrepreneur of the year 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये अवार्ड जीता है सज्जन जिंदल ने, ऑप्शन नंबर डी। वंचित वर्गों की बेटियों को सक्षम और आत्मनिर्भर बनाने के लिए समग्र शिक्षा अभियान को किस राज्य सरकार ने शुरू किया? तो ये शुरू किया है यूपी गवर्नमेंट ने, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इसकी शुरुआत की है समग्र शिक्षा अभियान की। फिर है the poverty of political economics नामक एक नई पुस्तक किसने जो है ये लिखी है? तो ये लिखी गई है मेघनाथ देसाई के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए। भारत में जन्मे प्राकृतिक ब्रिटिश अर्थशास्त्री मेघनाथ देसाई ने the poverty of political economic how economics abandon the poor ये पुस्तक लिखी है। फिर है भारतीय तटरक्षक बल ने अपना सैंतालीसवां स्थापना दिवस ये कब मनाया? तो इन्होंने ये अपना दिवस मनाया है एक फरवरी को, ऑप्शन नंबर सी। देखिए तटरक्षक बल की बात करें तो एक फरवरी 2023 को इन्होंने अपना सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया और इसके महानिदेशक है वीरेंद्र सिंह पठानिया। स्थापना हुई थी 1977 में और मुख्यालय है इसका नई दिल्ली में। फिर है भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन वंदे मेट्रो कब तक शुरू की जाएगी? तो ये शुरू, शुरू की जाएगी दिसंबर 2023 तक, ऑप्शन नंबर बी। तो देखिए ये थे आपके हंड्रेड क्वेश्चन और चौबीस सौ क्वेश्चन की सीरीज़ में आज मैंने आपके साथ डिस्कस किया है पार्ट थर्ड। तो इन टोटल तीन सौ क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। ऐसे ही आपके हंड्रेड हंड्रेड की सीरीज़ में पार्ट आएंगे जिसमें आपका टोटल दो हज़ार तेईस का करंट अफेयर डिस्कस हो जाएगा। अब मैं आपसे पूछूंगी टेस्ट के दो प्रश्न जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला प्रश्न है आपका, नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया? इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। और दूसरा प्रश्न है आपके लिए कि सरस्वती सम्मान 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और जितनी भी इन्फॉर्मेशन आप बता सकते हो इन क्वेश्चन से रिलेटेड वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के देंगे। और इसके अलावा पीडीएफ मैं आपको बता ही चुकी हूँ, हमारी करंट अफेयर की पीडीएफ जो है वो लॉन्च हो चुकी है। और इसके अलावा Polity की भी एक पीडीएफ है जो कि हमारी वेबसाइट पर आपको देखने के लिए मिलेगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। लिंक यहाँ पर भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day.